दस साल से बीजेपी ने, आप शहर में गए हो, देखा है क्या हालात हैं, कितना बढ़िया से कर दिया।
कि Karnal से ही जो प्रत्याशी है Karnal का होना चाहिए। अब जब Karnal का प्रत्याशी है तो Karnal की जनता पूरा सहयोग कर रही है और कर रही है और आगे भी करेगी।
पक्ष और विपक्ष दोनों चीज़ें होती हैं। विपक्ष मजबूत होना चाहिए तभी पक्ष से काम करवा सकता है, और विपक्ष जब बिल्कुल नकारा और नकार ऐसी बातें करेगा जो पब्लिक समझती है, जिसका कोई महत्व ही नहीं है।
आने वाली पाँच तारीख को जो भी ये वोटिंग होने वाली है उसमें पूरा सहयोग जनता का मिलेगा, हर हर वर्ग का सहयोग मिलेगा, क्योंकि छत्तीस बिरादरी से हमारे वो Jagmohan Anand जी।
जो राष्ट्र और धर्म की रक्षा करता है उसके लिए ये वोट डालेंगे और उसके लिए ही वोट डलना चाहिए।
हाँ बिल्कुल खिलेगा, Karnal से कमल खिलेगा। पिछली बार का इतिहास दोबारा दोहराया जाएगा और बीजेपी पार्टी भारी मतों से Jagmohan Anand जी जीतेंगे।
पचहत्तर साल से डी एन टी के लोग जो वंचित रहे हैं, जिन पे बेमतलबी केस चल जाते हैं, जिनको कुछ भी कोई काम करे चोरी इन्होंने की होगी।
राष्ट्र और जो धर्म की रक्षा करेगा साथ उसी का देना, यही मेरी एक अपील है। और ज़्यादा से ज़्यादा यंगस्टर वोट, जिसकी न्यू वोटिंग वोट बनी है, आए बिल्कुल वो वोट ज़रूर डालें।
प्रदेश में चुनाव अपने अंतिम चरण पर हैं, कुछ घंटे का प्रचार बाकी है, उसके बाद दो दिन के लिए राज्य एक बार फिर शोर से थम जाएगा। पाँच तारीख को वोटिंग होनी है, आठ तारीख को पूरी फिल्म साफ हो जाएगी कि किसकी सरकार बनती है। मगर इस समय हम Karnal, जो सबसे हॉट सीट है, वहां खड़े हैं। वहां कुछ आम जनता हमारे साथ है। जहां बीजेपी ने Jagmohan Anand पर विश्वास जताया है, तो वहीं कांग्रेस ने सुमिता को टिकट दिया है। ये फाइट बड़ी देखने लायक बन गई है। बीजेपी वाले इसे एक तरफा अपनी चुनावों की रणनीति बता रहे हैं, तो वहीं कांग्रेस भी अलग दावे कर रही है। ऐसे में लोगों से जानना बड़ा ज़रूरी है कि ये चुनाव कितने दिलचस्प होते हैं या हर बार की तरह ये एक तरफा चुनाव है, क्योंकि ये सीट इसलिए भी महत्वपूर्ण होती है कि इसने दो मुख्यमंत्री हरियाणा को दिए हैं। साहब, क्या चुनाव
पहले तो आपके सभी दर्शकों को बहुत बहुत बधाई कि आप बारीकी तौर पे हर कार्यकर्ता और आम जन से मिलते हैं, उनकी दिल की बात पूछते हैं और अपने चहेतों को अपने चैनल के माध्यम से सबको आप उनके मन की बात बताते हैं। तो मैं मैं विनोद पाल होलकर, और मैं एक ही बात कहूँगा कि यहाँ पे भिन्न भिन्न समाज के लोग रहते हैं, भिन्न भिन्न धर्मों से जुड़े हुए लोग रहते हैं, उनकी आस अपने अपनी आस्था है। जो पहले हमने देख चुके हैं, जिनको हम बहुत सालों से देख रहे हैं, सिर्फ वादे ही वादे।
दस साल दस साल से बीजेपी को
हम दस साल से बीजेपी ने, आप शहर में गए हो, देखा है क्या हालात हैं, कितना बढ़िया से कर दिया। उससे पहले जिनका नाम ले रहे हो ना, आपके दूसरे कैंडिडेट हैं, नाम मैं तो नाम भी नहीं लूँगा किसी कैंडिडेट का, नहीं तो आप, मैं नाम भी नहीं लूँगा क्योंकि उन वो यहाँ रहे हैं, उन्होंने क्या किया है।
नहीं नहीं सुंदर नाम है।
और माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने और हमारे मुख्यमंत्री ओबीसी के जो अभी पिछले दिनों बनाए थे कार्यवाहक हैं श्री नायब सैनी जी ने थोड़े दिनों में ही यहाँ पे कैसे काया कायाकल्प किया है वो भी आप देख रहे हो। जब दूर से लोग आते हैं तो शहर को देखते हैं, शहर के ऊपर से जब निकल रहे हैं ना, पुल के ऊपर से निकलते हैं तो दृश्य मनमोहक होता है। वो देखने के लिए जो कार्य है ना, चार जब गेट लगे हैं चारों तरफ, उनकी एंट्री कितनी बढ़िया लगती है। पहले भी तो ये लोग थे, ये कर सकते थे, तो अपने घर से थोड़ा करना है, सरकार तो सरकार के पैसों से ही करती है ना, तो पब्लिक का पैसा है, टैक्स से लगाते हैं, ये भी कर सकते थे, तो ये बता सकते हैं। इनके पास बताने के लिए कुछ है ही नहीं भी हम क्या करें, क्या करना है, कोई विजन ही नहीं है। कभी किसी को साढ़े आठ हज़ार रुपये दे देंगे जी, अभी पल, अब प्लाटों के फार्म भरवा रहे हैं, अब वो जब लेने जाते हैं जिनके फार्म भरवाते हैं वो मिलते ही नहीं है। कह रहे जी हमने तो कहा ही नहीं है। आप खटाखट सुन रहे हो ना सभी महिलाओं को कितना परेशान।
बीजेपी वालों से ज़्यादा सुन रहे हैं हम।
तो बीजेपी वाले कहते हैं ठीक है, उनको कहना चाहिए, हाँ उनको उनको कहने का क्या, क्योंकि पक्ष और विपक्ष दोनों चीज़ें होती हैं।
बिल्कुल
विपक्ष मजबूत होना चाहिए तभी पक्ष से काम करवा सकता है, और विपक्ष जब बिल्कुल नकारा और नकार ऐसी बातें करेगा जो पब्लिक समझती है, जिसका कोई महत्व ही नहीं है। अब तो आप छोटे से गांव में जाते हैं ना, जो छोटा सा गांव होता है जहां पे पाँच सौ वोट होते हैं और वो बिल्कुल साधारण लोग होते हैं, वो भी समझ रहे हैं कि वोट देना कहाँ पे है, किसको देना है। जो राष्ट्र और धर्म की रक्षा करता है उसके लिए ये वोट डालेंगे और उसके लिए ही वोट डालना चाहिए। आप जाके देखो ना, जहाँ पे कुछ लोगों का जिसकी संख्या ज़्यादा है वो कैसे धमकाते हैं हमारे लोगों को। आप जाके देखो कश्मीर में कैसे वोटिंग हो रही है। जो एक पचासी साल का बुजुर्ग मैं देख रहा था, उनका नाम मैं भूल गया हूँ, कह रहा मैंने सारी ज़िंदगी में पहली बार वोट दिया है। भारतीय जनता पार्टी की वजह से है ना वो, क्योंकि उनको लगता है उस छोर से लेकर और उस छोर तक सबका बराबर से हक होना चाहिए और सभी को, दबे कुचले लोगों को, अंतिम पंक्ति के लोगों को, जैसे ये बागड़ी लोहार घूम रहे हैं, भेड़ बकरी चुगाने वाले लोग घूम रहे हैं, उनको कोई पूछता नहीं, तो उनकी वोट ही नहीं थी कहीं पे। जब वोट होगी तब उनके पैर पकड़ने के लिए बड़े बड़े नेता जाते हैं कि हमें वोट दे देना। जब बना बना क्यों नहीं रहे थे आप लोग? आपने कल्याण, ये डी एन टी कल्याण बोर्ड बनाया, उसमें लगभग ऐसी जातियां जिनको कभी आज तक देखा नहीं गया आप लोगों ने, जो कबीलों में रहती हैं, जो शहर से दूर रहती हैं। जब आप देखते हैं झोपड़ी लगी होती है शहर के बाहर, वो उन लोगों की होती है जो वंचित रहे हैं। पचहत्तर साल से डी एन टी के लोग जो वंचित रहे हैं, जिन पे बेमतलबी केस चल जाते हैं, जिनको कुछ भी कोई काम करे, चोरी इन्होंने की होगी जी, बड़ा लोग चोरी करता है उसका नाम भी नहीं कहीं पे आता। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा और आपके माध्यम से एक अपील करूँगा कि सबको वोट करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करें और नवे जो नव जिनके नए वोट बने हैं उनको उतना उत्साह है जैसे कि एक त्यौहार होता है। तो मैं सबसे अपील करूंगा कि मतदान करें और राष्ट्र को और धर्म को देखते हुए मतदान करें। मैं देवी अहिल्याबाई होलकर जी के चरणों में नतमस्तक होकर यही अपील करता हूं कि उन्होंने देश की बात और राष्ट्र की बात की थी और उन्होंने धर्म के लिए काम किया था, तो ऐसे ही हमारे प्रधानमंत्री जी धर्म के लिए काम करें। धन्यवाद।
जितना जितना प्रेम मिला खट्टर साहब को, इतना प्रेम दोगे आप?
बिल्कुल देंगे, क्योंकि वो हमारे Karnal से हमारे अपने भाई हैं। क्योंकि एक आपको पता है कि पहले Karnal की डिमांड यही थी कि Karnal से ही जो प्रत्याशी है Karnal का होना चाहिए। अब जब Karnal का प्रत्याशी है तो Karnal की जनता पूरा सहयोग कर रही है और कर रही है और आगे भी करेगी। और जिस तरह से माहौल देख रहे हैं, उस माहौल में ये लगता है कि जहाँ से भी वो गुजरते हैं, जहाँ से भी वो निकलते हैं, तो जनता उनके साथ चलती है। और आने वाला समय जो है, आने वाली पाँच तारीख को जो भी ये वोटिंग होने वाली है, उसमें पूरा सहयोग जनता का मिलेगा, हरी हर वर्ग का सहयोग मिलेगा, क्योंकि छत्तीस बिरादरी से हमारे वो Jagmohan Anand जी हैं।
Karnal से खिल रहा है फूल जी,
हाँ बिल्कुल खिलेगा, Karnal से कमल खिलेगा। पिछली बार का इतिहास दोबारा दोहराया जाएगा और बीजेपी पार्टी भारी मतों से Jagmohan Anand जी जीतेंगे।
मैं एक ही अपील करूंगा पूरे हिंदुस्तान और समाज से, राष्ट्र और जो धर्म की रक्षा करेगा साथ उसी का देना, यही मेरी एक अपील है। और ज़्यादा से ज़्यादा यंगस्टर वोट जिसकी न्यू वोटिंग वोट बनी है आए, बिल्कुल वो वोट ज़रूर डालें, मेरी यही अपील है। एक बारी मैं और दोहराऊंगा कि जो राष्ट्र और धर्म की रक्षा करेगा साथ उसी का देना चाहिए।
राष्ट्र और धर्म की रक्षा होगी Karnal से इस बार हरियाणा में?
बिल्कुल होगी जी। मैं हुकुम सिंह पाल, प्रदेश महासचिव, देवी अहिल्याबाई होलकर अनुसंधान विकास केंद्र। मैं सभी से अपील करता हूं, खासकर युवाओं से, कि पहले तो वो सबसे मतदान में हिस्सा लेना चाहिए और मतदान उनके पक्ष में करना चाहिए जो राष्ट्रभक्त हैं, देशभक्त हैं। मेरी अपील है कि Jagmohan Anand जी जो Karnal से खड़े हैं, वो राष्ट्रभक्तों में से एक हैं, तो कमल के फूल पे बटन दबा के पाँच तारीख को उनको कामयाब करें और मोदी जी के और बीजेपी के हाथ मजबूत करें।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो Karnal में इस समय मौजूद थे, Karnal के कुछ लोगों को आपने सुना है, लिहाजा ये एक तरफा बात आपने सुनी है, मगर हाँ इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाँच तारीख को वोटिंग होगी, आठ तारीख को जो नतीजे आएंगे बेहद चौंकाने वाले होंगे और Karnal से फाइट बड़ी टफ दिखने वाली है और हर पार्टी अपनी जीत का दावा जरूर करे, मगर आठ तारीख को फिल्म साफ होने के बाद पता चलेगा कि कितने दावों में कितना दम था।